सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to Simple and Easy Classes. आज की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि रोहिलखंड विश्वविद्यालय से भी जुड़ी एक बहुत ही बड़ी खबर हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही साथ जो CTET यानी कि CTET की परीक्षाएँ हो रही हैं या होने वाली हैं आज, उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि वो कितने बजे से कितने बजे तक होने वाली हैं, उसमें कौन-कौन से नियमों का पालन करना है। साथ ही साथ रोहिलखंड के बारे में भी हम बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने अदर फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। CTET परीक्षा सत्तर केंद्रों पर उनतीस हज़ार परीक्षार्थी होंगे शामिल। आपको बता दें कि आज ही CTET की परीक्षा है, जिसमें सत्तर केंद्रों पर उनतीस हज़ार परीक्षार्थी शामिल होने वाले हैं। कड़ी सुरक्षा के बीच रविवार को सत्तर केंद्रों पर उनतीस हज़ार परीक्षार्थी CTET की यानी कि CTET की परीक्षा में शामिल होंगे। CBSE के जिला समन्वयक वीके मिश्र ने बताया कि दो पालियों में परीक्षा होगी। पहली पाली दोपहर सॉरी पहली पाली सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर बारह बजे तक होगी और दूसरी पाली बारह बजे से सॉरी दो बजे से पहली पाली आपकी साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक और दूसरी पाली आपकी दो बजे से साढ़े चार बजे तक होगी। परीक्षार्थियों को सुबह साढ़े सात बजे केंद्रों पर पहुंचना ज़रूरी है। समन्वयक के मुताबिक दोपहर की परीक्षा यानी कि दूसरी पाली के लिए बारह बजे से ही प्रवेश शुरू हो जाएगा। शनिवार को परीक्षा की तैयारियों को लेकर डीपीएस हॉल में बैठक का आयोजन भी किया गया, जिसमें सभी केंद्रों के प्रभारी और प्रधानाध्यापक शामिल थे। उन्होंने बताया कि सभी अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा में आने से पहले कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। बिना मास्क या सैनिटाइज़र वालों को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। 50 एमएल सैनिटाइज़र की बोतल साथ लाने, अभिभावकों के प्रवेश पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहने, मोबाइल, स्मार्ट घड़ी, ईयरफोन, ब्लूटूथ जैसे किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण प्रतिबंधित होने की बात कही है।
तो हमने यहाँ पर देखा कि सी CTET का जो भी एग्ज़ाम है वो आज है और उसके लिए क्या क्या केंद्र बनाए गए हैं, कुछ पचास केंद्र बनाए गए हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जो भी आपकी जिन जिन पालियों में परीक्षा होने वाली है वो भी मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। साथ ही साथ आपको कौन से नियमों का पालन करना है इस वीडियो में हम ये सारी बातें कर चुके हैं। तो अब हम बात करते हैं रोहिलखंड से जुड़ी हुई। तो रोहिलखंड से जुड़ी हुई जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने एक प्रस्ताव रखा है जिसमें कहा गया है कि पहला प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय रखने का प्रस्ताव, यानी कि हर एक कोर्स का पहला प्रश्न पत्र, पहला क्वेश्चन पेपर Multiple Choice रखने का प्रस्ताव किया गया है। रोहिलखंड विश्वविद्यालय में शनिवार को परीक्षा सुधार समिति की बैठक हुई। समिति में शामिल कॉलेजों के समन्वयकों की ओर से कोर्स के पहले प्रश्न पत्र को बहुविकल्पीय रखने का प्रस्ताव रखा गया। इस पर समिति सदस्यों ने मंथन किया, लेकिन कोई निर्णय नहीं हो सका। इस प्रस्ताव को अब मुख्य बैठक में रखा जाएगा। इसके अलावा अन्य प्रस्तावों पर भी चर्चा की गई। बैठक की परीक्षा नियंत्रक समेत विश्वविद्यालय की ओर से अन्य लोग मौजूद रहे। अब जैसे ही कोर्स के बारे में कोई भी जानकारी आती है कि आपका प्रश्न पत्र Multiple Choice होगा या नहीं होगा, तो वो सभी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता देंगे। इसीलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने अदर फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दें। Thanks for watching my video.